नमस्कार, मैं पूजा भारती और आप देख रहे हैं newsmindia। वैश्विक महामारी Covid_19 से हर कोई परेशान है, पूरा देश इससे ग्रसित है। ऐसे में अलग-अलग देश में इसको लेकर के रिसर्च किया जा रहा है और हर कोई चाहता है कि जल्द से जल्द इसकी जो वैक्सीन है वो निकल जाए। ऐसे में हमारे साथ बात करने के लिए रांची के डॉक्टर, जाने माने डॉक्टर यूएस वर्मा जी मौजूद है, जिन्होंने होम्योपैथिक और एलोपैथिक की शिक्षा जो है वो ग्रहण कर चुकी है। इन्हें कोई पहचान की ज़रूरत नहीं है, ये अपने आप में एक पहचान है। इनसे जानेंगे कि इनका एक दावा है कि जैसे रशिया ने और अलग-अलग कंट्री ने रिसर्च करके CoronaVaccine का नि-, दवा निकालने का दावा किया है, पर इनका ये मानना है कि उनसे पहले हम लोगों ने एक दवा जो है वो निकाल ली है जिसका नाम संजीवनी है। क्या कुछ इसका खासियत है इस संजीवनी दवा का, खुद इन्हीं से जानेंगे। आपका newsmindia में स्वागत है सर।
धन्यवाद आपको।
सर, आपका जो दावा है कि ये कोरोना का जो आपने दवा निकाला है जिसका संजीवनी नाम है, तो ये कितना कारगर साबित हो रहा है कोरोना काल में?
UV sixty six संजीवनी गोल्ड ड्रॉप जो है, ये अभी तक हम लोगों को करीब बीस हज़ार लोगों में दिया गया, असफलता कहीं नहीं मिली। तो हम लोग यही दावा करते हैं कि सफलता इसमें सौ प्रतिशत है। एक भी केस में कैजुअल्टी मौत नहीं हुई है और जो लोग पहले से लेते आ रहे हैं उनको हुई नहीं है। करीब करीब साठ कोविड पॉजिटिव केस आए जो हम लोग रिकॉर्ड किए और दवा दिए। किसी को तो पंद्रह मिनट में ही काफ़ी आराम मिल गया। उसमें गले में खराश हो गया, सूखी खांसी हो गया, सर का दर्द हो गया, बदन हाथ का दर्द हो गया, वीकनेस और बेचैनी पंद्रह मिनट में वेनिश हो गई। और कुछ लोगों के तीन से पाँच दिन लगा और दो तीन केस में सात दिन तक लग गया। उनके साथ बातें थी कि उनको डायबिटीज़ था, ब्लड प्रेशर थी, कॉम्प्लिकेशन और था, खून की कमियां थी, किडनी की खराबी थी, तो उन लोगों को इंटरनल सिस्टम को थोड़ा एनर्जाइज करना पड़ा और वो लोग भी ठीक हो गए। तो साठ तो रिकॉर्ड केस है जो पॉजिटिव था, नेगेटिव हो गया, कहीं कोई साइड इफेक्ट नहीं, कोई डेथ नहीं। और साठ हज़ार से अधिक करीब करीब जो है सो हम लोग केसों पर ट्राई किए, जो दवाइयाँ लिए उनको किसी को हुई नहीं।
सर, अ, जैसे दावा किया जा रहा है रशिया में प्रेसिडेंट के द्वारा भी दावा किया जा रहा है, पुतिन के द्वारा, कि, अ, उन्होंने अपने डॉटर को ही इसमें इस्तेमाल किया है, उनको दवा दिया है। तो आपने अपना जो संजीवनी दवा निकाला है तो किस किस के ऊपर यहाँ पे र-, झारखंड राज्य में और अलग-अलग राज्य में आप लोगों ने इस्तेमाल किया है, किसके ऊपर?
अभी तो रांची में है, बिहार, रांची और बंगाल के लोग आए थे। इन लोगों पर हम लोग जो है सो ट्राई करके जो है सो देखा गया। अब रांची में डीएसपी नीरज कुमार थे, उनको दिए, सुमित कुमार मेन रोड में थे, सुभाष जयपुरियार हो गए, उनके परिवार में चार सदस्य थे, प्रदीप कुमार एक हैं आपको हरमू में, उनका था। ये सब लोगों का पॉजिटिव था और उन लोगों का ये था कि नहीं, हम लोग कोविड हॉस्पिटल में नहीं जाएंगे, हम लोग जो है सो यहीं से दवा खा रहे हैं, यदि आप एश्योर करते हैं तो अच्छी बात है। हमने वन सौ प्रतिशत हमने एश्योर किया कि कहीं कोई इफ़ बट नहीं है, कहीं कोई नेगेटिव बातें नहीं है, आप बिल्कुल स्वस्थ हो जाएंगे। और सभी लोग स्वस्थ हो गए बहुत छोटे से समय में, बगैर किसी तरह का साइड इफेक्ट का। एलोपैथिक दवाओं में कोई दवाई बना नहीं है, यदि ये दवाइयाँ दी जाती है तो सिम्टोमेटिक इलाज होता है। और कुछ दवाइयाँ जो है जैसे हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन जो है उसका तो इतना अधिक साइड इफेक्ट है कि हृदय रोगी हैं तो उनका डेथ होने के चांसेस बहुत अधिक होते हैं। नॉर्मल जो व्यक्ति है उसको भी, जिसको जाड़ा बुखार आता है, उसको देने से बेचैनी, धड़कन बढ़ जाना, अकबकाहट, वोमिटिंग, ऐसा परेशानियाँ होने लगती है।
कोरोना के डर से हर कोई के मन में जो एक डर पैदा किया हुआ है ये कोरोना बीमारी, तो उनको ये भ्रम है कि अगर किसी को बुखार होता है, सर्दी खांसी होता है, तो उनमें ये डर हो जाता है कि मुझे कोरोना ही हो गया है। तो कैसे लोग फ़र्क करें कि मुझे कोरोना नहीं हुआ है, फ्लू हुआ है, कैसे फ़र्क करें?
ये जो आपने बड़ा अहम प्रश्न किए, एक तो है कि डर और भय पैदा ही नहीं होना चाहिए। डर भय ऐसे ही व्यक्ति का इम्यूनिटी को कम करता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता की कमी हो जाती है, लोग कितना जो है सो इसी कारण से आत्महत्या कर ले रहे हैं। तो ये तो डर भय बिल्कुल नहीं, इसमें हो सकता है कुछ एजेंसी हो गया या फिर जो है सो विश्वव्यापी जो है सो कुछ एजेंसियां इन्वॉल्व होगी जो डर और भय पैदा करके लोगों में अपनी जो है सो मार्केटिंग को जो है सो बढ़ाने के लिए भी ऐसा किया हो। और रहा बात आपको कि लक्षण क्या है, कैसे हम डिफ्रेंशिएट करेंगे, यह जो है सो सर्दी जुकाम इन्फ्लुएंजा का ही रूप है, कोई दूसरा रूप नहीं है, उसी का थोड़ा परिवर्धित जो है सो रूप है। इसमें भी जो और जैसे होता है वैसा ही सूखा खांसी होगा, सूखा कुछ छींक आएगी, सर में भारीपन रहेगा, सर में दर्द रहेगी, बदन हाथ में जो है सो दर्द रहेगा, थोड़ा बुखार रहेगा शुरुआती दौर में। फिर पाँच छः दिन होते होते जुकाम कुछ ढीला होने लगता है, छींक आने लगता है, आँख से नाक से कुछ पानी भी जो है सो जा सकती है, सर दर्द और फीवर जो है सो बढ़ने लगता है, बदन हाथ में दर्द बढ़ने लगती है, भूख की जो है कमियां हो जाती है। जब दस बारह दिन बीत जाता है तब व्यक्तियों को फेफड़े में सांस लेने में दिक्कत होने लगती है, इंटरनल पार्ट में सूजन हो जाती है, फेफड़े का इंटरनल पार्ट में सूजन होकर करके और हवा आने जाने की जो है इनहेलेशन एक्सहेलेशन में दिक्कत होने लगता है, बुखार काफ़ी बढ़ जाएगा, सर में दर्द बढ़ जाएगा, बदन हाथ में दर्द बढ़ जाएगी, सांस लेने में दिक्कत हो जाएगा, जीवनी शक्ति कमज़ोर होकर करके लगता है कि अब हम काल के गाल के तरफ अग्रसित हो रहे हैं। कुछ लोगों को शरीर निढाल हो जाता है, ठंडा पड़ जाता है, बेड पर सोए हुए हैं तो हिम्मत नहीं करता है कि हम उठ पाएँ, चल पाएँ, छू करके देने से, देखने से लगता है कि शरीर इनका ठंड पड़ गया है। उसका भी हम लोग इसमें कैम्फर नाम का दवा जो है तो मिलाए हुए हैं, जो देते के साथ दो से पाँच मिनट में सुधार होता है, पंद्रह मिनट के अंदर पेशेंट उठ करके बैठ जाता है। तो बेसिक जो बातें बताया हमने, जो सर्दी जुकाम फ्लू होता है उससे मिलता ही जुलता है, बहुत अंतर नहीं है, मगर स्टेजेस है, first stage, second stage, third stage. Third stage जो है तो दिक्कत होता है, उसमें कभी-कभी लाइफ सपोर्ट सिस्टम की आवश्यकता पड़ जाती है।
सर, आपकी जो संजीवनी है दवा, वो एक संजीवनी बूटी की तरह काम कर रही है लोगों के लिए, तो और ये सक्सेसफुल भी मानी जा रही है। तो अलग राज्य के रिसर्चर्स ने आपसे कुछ कांटेक्ट किया है इस दवा को लेकर?
बहुत लोग कांटेक्ट किए, कांटेक्ट के लिए तो आए, दवाइयाँ बहुत सारे लोग ले भी गए, ट्रायल करके देखे भी। और ये देखो ओपन है, हमने तो फार्मूला दे दिया है, कोई भी व्यक्ति जो है सो इसमें आप यूज़ करके देख सकता है। बहुत लोग ले गए, बहुत लोग एजेंसियाँ जो है सो इसमें ट्राई भी कर रहा है अपने तरीका से, उन लोग जो है तो देख रहे हैं। और हम लोग निश्चिंत इसलिए हैं कि ये, ये हार्मलेस मेडिसिन है, कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। स्वस्थ व्यक्ति लेगा तब भी कोई खराबी नहीं, और बीमार जो व्यक्ति है वो लेगा तो तुरंत जो है सो सही हो जाएंगे।
हमारे साथ डॉक्टर यूएस वर्मा मौजूद थे, इन, इनसे हम लोगों ने बात किया। ये जाने माने डॉक्टर है एलोपैथ और होम्योपैथ के। इनका यही साफ तौर पे यही कहना है कि हमने जो संजीवनी दवा निकाली है ये लोगों के लिए संजीवनी बूटी की तरह काम कर रही है। आगे जो देश और भी इस पे रिसर्च कर रहे हैं और रशिया ने जो दवा निकाली है वो कितनी कारगर साबित होगी ये तो देखने वाली बात होगी, लेकिन हम लोगों ने जो दवा निकाली है वो लोगों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है और होम्योपैथिक के रूप से इसमें कोई भी नुकसान इसमें लोगों को नहीं पहुंचेगा इसका सेवन करने से। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप बने रहिए newsmindia के साथ। रांची से मैं पूजा भारती।